सो हेलो दोस्तों welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों एंड आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला दोस्तों कि आप यदि post office में अपने रुपये के इन्वेस्ट करके एक अच्छा खासा रेट ऑफ इंटरेस्ट हासिल करना चाहते हैं, यानी कि हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट हासिल करना है, तो फिर आपको post office का सेविंग्स अकाउंट ओपन करना जरूरी है दोस्तों। एंड आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आखिर post office का जो सेविंग्स अकाउंट है, यानी कि बचत खाता जिसको बोला जाता है, उस अकाउंट को यदि आप ओपन करते हो तो फिर उसमें कौन-कौन सा आपको फैसिलिटी मिलता है दोस्तों। एंड सारा कुछ आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा दोस्तों। आप यदि तुलना करते हो बैंक और post office से, तो फिर post office में आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। post office में एक ज़्यादा फैसिलिटी आपको मिलता है जो कि आपको हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। एंड आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं एंड आप लोग को बताता हूं कि आखिर post office का जो सेविंग्स अकाउंट है उस अकाउंट को ओपन करते हैं तो फिर आपको उस अकाउंट में कौन-कौन सा फैसिलिटी मिल जाता है। सो दोस्तों एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि अभी तक जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए दोस्तों सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दें। दोस्तों आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे post office का ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लिया हूँ। सो दोस्तों एंड आप देख सकते हैं post office के अकाउंट यदि आप ओपन करते हैं तो फिर यहाँ पे आप मिनिमम पाँच सौ रुपया दे करके आप इस अकाउंट को ओपन कर सकते हो। यानी कि दोस्तों आपको सेविंग्स अकाउंट में पाँच सौ रुपया आपको रखना होगा और आप पाँच सौ से आप इसमें अकाउंट ओपन कर सकते हो। और दोस्तों आप चाहे जितना भी इसमें आप जमा कर सकते हो, एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख, आप चाहे जितना भी इस अकाउंट में जमा कर सकते हो, लेकिन दोस्तों आपको पाँच सौ रुपया से इस अकाउंट को ओपन करना होगा। तो दोस्तों एंड सेविंग्स अकाउंट आप सिंगल व्यक्ति भी ओपन कर सकते हो या फिर आप जॉइंट अकाउंट यदि ओपन करना चाहते हैं दो आदमी या तीन आदमी के साथ, तो आप जॉइंट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो। और आप अपने बच्चे के नाम से यदि इस अकाउंट को ओपन करना चाहते हैं जिसका एज यदि दस साल है तो उस समय आप अपने बच्चे के नाम से भी इस अकाउंट को ओपन कर सकते हो। सो दोस्तों एंड अब यहाँ पे मैं बात करता हूँ कि आखिर सेविंग्स अकाउंट ओपन यदि आप करते हैं तो आपको कौन-कौन सा बेनिफिट मिलता है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट नंबर जो कि है दोस्तों चेकबुक। दोस्तों आपको post office के तरफ से चेकबुक मिलेगा। जिस तरह बैंक में चेकबुक मिलता है इसी तरह आपको post office में भी चेकबुक मिलेगा और इस चेकबुक का भी आप हर जगह इस्तेमाल कर सकते हो। सो दोस्तों एंड उसका दो नंबर में है एटीएम कार्ड। दोस्तों बैंकों की तरह आपको post office में भी एटीएम कार्ड मिल जाएगा और इसको भी आप भारत में कहीं भी इस एटीएम कार्ड को यूज कर सकते हो और आप पर डे 25,000 विड्रॉल कर सकते हो। सो दोस्तों एंड उसके बाद है ई बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग। तो दोस्तों आप नेट बैंकिंग को भी यूज कर सकते हो बैंकों की तरह, और नेट बैंकिंग भी यूज करके आप घर बैठे fixed_deposit या recurring_deposit आप करा सकते हो। एंड दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पे है मोबाइल बैंकिंग। तो आप मोबाइल बैंकिंग भी अपने मोबाइल में आप डाउनलोड करके और मोबाइल बैंकिंग भी यूज कर सकते हो। मोबाइल बैंकिंग में भी बहुत सारे सुविधा आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे आधार सेंडिंग। दोस्तों आप आधार सेंडिंग करके आप सरकार, सरकार द्वारा दिए गए योजना का लाभ उठा सकते हो। तो दोस्तों एंड उसके बाद यहाँ पे अटल पेंशन योजना। दोस्तों आप अटल पेंशन योजना के भी लाभ उठा सकते हो यदि आप post office का सेविंग्स अकाउंट में ओपन करते हो तो। तो दोस्तों एंड उसके बाद यहाँ पे प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा। दोस्तों आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा का भी आप लाभ उठा सकते हैं। यानी कि दोस्तों आप यदि post office में सेविंग्स अकाउंट ओपन करते हैं और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा में आप 20 रुपया यदि इन्वेस्ट करते हैं तो फिर आपको 2 लाख रुपया तक इस बीमा में आपको मिल सकता है। सो दोस्तों एंड उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा। दोस्तों आप प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा का भी लाभ आप इस लाभ आप उठा सकते हो। सो दोस्तों एंड देख सकते हो यदि आप सेविंग्स अकाउंट ओपन करते हैं तो इन सारे फैसिलिटी का भी आप लाभ उठा सकते हो। सो दोस्तों एंड आई होप आज की इस वीडियो के माध्यम से जो मैं आप लोग को समझाना चाहता था सो आप लोग को समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना। साथ ही साथ अभी तक जो, जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा दोस्तों सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दें दोस्तों। एंड अभी भी यदि आपका माइंड में कुछ भी डाउट है, आप कुछ नहीं समझ पाए तो आप मुझे डायरेक्टली आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। सो दोस्तों एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई वीडियो के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाबा, जय हिंद, वंदे मातरम।